जय हिंद दोस्तों, मैं शंभू नाइमा आपका हमारे चैनल Horti Mantra में स्वागत करता हूं, जिसमें आज हम लेकर आए हैं MCQs की सीरीज़ में MCQs on tomato, जिसमें हम चर्चा करेंगे टमाटर की फसल पर विभिन्न जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं या जो परीक्षाएं हुई हैं उनमें जो प्रश्न पूछे गए हैं उनके ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो ये सभी प्रश्न जो है वो महत्वपूर्ण हैं, जो किसी न किसी प्रतियोगिता में पहले, प्रतियोगिता परीक्षा में पहले पूछे जा चुके हैं। तो कृपया वीडियो को अंत तक जरूर देखें और किसी प्रश्न में अगर कोई आपको त्रुटि लगती है या गलती लगती है तो कमेंट करके जरूर बताएं। सबसे पहला क्वेश्चन है, blossom end rot in tomato is due to the deficiency of. जो ब्लूजम एंड रोट है जिसको बेर डिसीज भी कहा जाता है या बेर भी कहा जाता है, वो किसकी कमी से होता है? A copper deficiency, B calcium deficiency, C magnesium deficiency या डी बोरॉन डिफिशियंसी। तो जो ब्लूजम एंड रोट है वो होता है कैल्शियम डिफिशियंसी के कारण। जो ब्लूजम एंड रोट है वो होता है कैल्शियम डिफिशियंसी के कारण। अगला प्रश्न आता है, early blight of tomato is caused by. Early blight of tomato किसके कारण से होता है? A fungus, B virus, C bacteria या डी नन ऑफ एबो, इनमें से कोई नहीं। तो जो अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट होती है Tomato की वो होती है फंगस के कारण। वो किसके कारण होती है? तो वो होती है फंगस के कारण। और फंगस में जो अर्ली ब्लाइट होती है वो होती है अल्टरनेरिया सोलेनाई के द्वारा, और जो लेट ब्लाइट होती है वो फाइटोफ्थोरा इन्फेस्टेंस के कारण होती है। आगे देखते हैं, cultivated tomato belong to the species. जो कल्टीवेटेड Tomato है वो किस स्पीसीज से बिलोंग करता है? A peruvianum, B हिस्टोर हिर्सुटम, सी एस्कुलेंटम या डी पैम्पेलिफोलियम। तो जो कल्टीवेटेड स्पीसीज है Tomato की वो है लाइकोपर्सिका एस्कुलेंटम। तो जो एस्कुलेंटम स्पीसीज है वो इसकी कल्टीवेटेड स्पीसीज है। अगला प्रश्न आता है, growth regulator which increase fruit set in tomato. कौन से ग्रोथ रेगुलेटर के द्वारा टमाटर के फल में फ्रूट सेट बढ़ता है? A two four D, B G A, C maleic hydrazide, D ethephon. तो जो फ्रूट सेट बढ़ता है वो बढ़ता है टू फोर डी के कारण। टू फोर डी दो से चार पीपीएम का अगर स्प्रे करेंगे तो उसमें फ्रूट सेट बढ़ जाएगा।
Tomato sauce is preserve by, tomato sauce को प्रिजर्व करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? A S O two, B benzoic acid, C salt और डी एसिटिक एसिड। तो Tomato के प्रिजर्वेशन के लिए जो मेनली यूज किया जाता है वो यूज किया जाता है सोडियम बेंजोएट को। In tomato hybrid Hisar Anmol the donor of persistent to leaf curl virus. जो Tomato हाइब्रिड है हिसार अनमोल, उसमें लीफ कर्ल के प्रति रेसिस्टेंस किसके द्वारा डेवलप किया गया है? A Lycopersicon peruvianum, Lycopersicon pimpinellifolium, Lycopersicon esculentum या लाइकोपर्सिकम हिरसुटम एफ स्पीसीज ग्लाबाराटम। तो जो रेसिस्टेंट डेवलप किया गया है हिसार अनमोल में वो डेवलप किया गया है लाइकोपर्सिकम हिरसुटम एफ स्पीसीज ग्लाबरेटम के द्वारा। In tomato fruit processing pH of the fruit should be, जो प्रोसेसिंग के लिए Tomato को यूज करते हैं उस फ्रूट का पीएच क्या होना चाहिए? ए चार दशमलव पाँच से कम, चार दशमलव पाँच से अधिक, चार दशमलव पाँच या न्यूट्रल। तो जो पीएच होना चाहिए वो होना चाहिए चार दशमलव पाँच से कम होना चाहिए, मतलब वो एसिडिक नेचर का होना चाहिए। Pollen sterility in tomato can be defined identify by by using of, मतलब टमाटर में ब्रीडिंग पर्पस से जो पोलन स्टेरिलिटी है उसको किसके द्वारा आइडेंटिफाई किया जा सकता है? क्या यूज करें कि उसका जो पोलन स्टेरिलिटी है वो आइडेंटिफाई हो जाए? A acetocarmine, B K M N O four, C methyl blue या डी फिनोल पैथा फिनोल पैथालिन। तो जो पोलन स्टेरिलिटी को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है एसिटोकार्बाइन, एसिटोकार्बिन इसमें यूज किया जाता है पोलन स्टेरिलिटी को आइडेंटिफाई करने के लिए। Which of the following is used as a donor for salt tolerant in tomato breeding? Salt tolerant के लिए कौन से स्पीसीज का डोनर के रूप में प्रयोग किया जाता है? A Lycopersicon pennellii, Lycopersicon hirsutum, Lycopersicon cheesmaniae या लाइकोपर्सिकम पाइनीफोलियम। तो जो लाइकोपर्सिकम पेनेली है उसका उपयोग साल्ट टॉलरेंट के रूप में किया जाता है।
अगला प्रश्न आता है tomato variety which can withstand high as well as low temperature. ऐसी कौन सी वेराइटी है जिसको हाई टेम्परेचर के साथ भी उगा सकते हैं और लो टेम्परेचर के साथ भी उगाया जा सकता है? Option A Pusa Naveen, option B Hisar Lalit, option C Pusa Sheetal और जो ऑप्शन डी है पूसा सदाबहार। तो इनमें से कौन सी वेराइटी है जो हाई और लो टेम्परेचर दोनों कंडीशन में उसको ग्रो किया जा सकता है? तो वो है पूसा सदाबहार। वो कौन सी वेराइटी है? वो पूसा सदाबहार है जो हाई और लो दोनों टेम्परेचर में ग्रो कर सकती है। तो जो ये सूटेबल फॉर लो और high temperature region in eight to अट्ठाईस डिग्री सेल्सियस तापमान भी होगा तो इस वेराइटी को आसानी से ग्रो किया जा सकता है। जबकि जो पूसा शीतल है ये कोल्ड रीजन के लिए सूटेबल वेराइटी है। नेक्स्ट आता है the predominant pigment responsible for red colour in tomato. Red tomato में रेड कलर के लिए कौन सा जो केमिकल है वो रिस्पॉन्सिबल है? A B carotene, B xanthophyll, C anthocyanin या डी लाइकोपिन। तो जो रेड कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल पिगमेंट है वो है lycopene. Cat face is disorder of, cat face इसका डिसऑर्डर है? A chow chow, B pointed gourd, C tomato या डी कॉलीफ्लावर। तो जो कैट फेस है वो टोमेटो का टोमेटो का डिसऑर्डर है। टोमेटो पर डिटेल वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी आप टोमेटो का डिटेल वीडियो देख सकते हैं, जिसमें हमने बहुत सारे पॉइंट पर चर्चा की है, जिनमें से अक्सर जो क्वेश्चन है वो एग्जामों में पूछ लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है which of the following tomato cultivar has indeterminate growth habit. इनमें से कौन सा कल्टीवर या कौन सी वेराइटी है जो इनडिटर्मिनेट टाइप जिसमें ग्रोथ हैबिट पाई जाती है? A Sayox, B Roma, C Pusa Gaurav, D Pusa early dwarf. तो जो रोमा है वो इनडिटर्मिनेट टाइप वेराइटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है optimum night temperature range for fruit set in tomato. Optimum night temperature कितना होना चाहिए टोमेटो में फ्रूट सेटिंग के लिए? ए दस से बीस डिग्री सेल्सियस, बी पंद्रह से बीस डिग्री सेल्सियस, सी पंद्रह से पच्चीस डिग्री सेल्सियस या डी पच्चीस से तीस डिग्री सेल्सियस। तो जो आंसर है वो है पंद्रह से बीस degree Celsius. The main preservative use to preserve tomato ketchup. Tomato ketchup को प्रिजर्व करने के लिए कौन सा प्रिजर्वेटिव यूज किया जाता है? A Propionic acid, B potassium metabisulphate, C sodium benzoate या डी नियासिन। तो जो आंसर है वो है सोडियम बेंजोएट। अगर सोडियम बेंजोएट ऑप्शन में नहीं होता तो हम पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट को लगाते हैं। अगर सोडियम बेंजोएट ऑप्शन में है तो जो फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाता है वो सोडियम बेंजोएट को ही दिया जाता है। Self pollination in tomato is due to, tomato में किस कारण से सेल्फ पोलिनेशन होता है? A allogamy, B cleistogamy, C chasmogamy और डी ऑटोगेमी। तो जो टोमेटो में सेल्फ पोलिनेशन होता है वो चेस्मोगेमी के कारण होता है। Bare disorder of tomato is due to deficiency of, bare मतलब वही ब्लूजम एंड रोट जो होता है किसके कारण? A boron, B calcium, C potash, phosphorus और डी पोटास। तो जो बेयर डिसऑर्डर होता है वो होता है कैल्शियम डिफिशियंसी के कारण। नेक्स्ट आता है self topping tomato is are, जो सेल्फ टॉपिंग है वो किससे रिलेटेड है? A indeterminate type, B determinate type, C both या डी नन ऑफ दिस। तो जो सेल्फ टॉपिंग है वो रिलेटेड है डिटरमिनेट टाइप से। अगला प्रश्न आता है leaf curl of tomato transmitted by, जो लीफ कर्ल डिसीज है टोमेटो की वो किसके द्वारा ट्रांसमिट होती है? A option aphid, B jassid, C hopper और डी व्हाइट फ्लाई। तो जो लीफ कर्ल टोमेटो है वो स्प्रेड होता है या ट्रांसमिट होता है वाइट फ्लाई के द्वारा। अगला प्रश्न आता है Flavr Savr is an important variety, जो फ्लेवर सेवर है वो किसकी वेराइटी है? A potato, B tomato, C sweet potato और डी बीट। तो जो फ्लेवर सेवर वेराइटी है ये किसकी वेराइटी है? तो ये टोमेटो की वेराइटी है। टोमेटो इज अ, टोमेटो क्या है? Long day plant, short day plant, day natural plant, neutral plant या इनमें से कोई नहीं। तो जो टोमेटो है वो डे न्यूट्रल प्लांट है, वो डे न्यूट्रल प्लांट है, मतलब प्रकाश निष्प्रभावी पौधा है। अगला प्रश्न आता है which is the most serious pest of tomato, इनमें से जो मोस्ट सीरियस पेस्ट कौन सा? A jassid, B fruit borer या सी ईपीचला बीटल या डी कटवर्म। तो जो टोमेटो का सबसे ज़्यादा सीरियस पेस्ट है तो वो है टोमेटो फ्रूट बोरर। जो फ्रूट बोरर है वो टोमेटो का सबसे सीरियस पेस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है root knot nematode, root knot nematode in tomato is caused by, जो टोमेटो में रूट नोट होता है वो किसके कारण होता है? वो होता है A option Meloidogyne species, B Heliothis species, Epichla species या नन ऑफ दिस। तो जो रूट नोट होता है वो मेलोटोगाइनी स्पीसीज के कारण होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what is ideal seed rate of hybrid variety of tomato to raise seedling for one hectare. One hectare में पौधे लगाने के लिए हाइब्रिड वेराइटी की सीड रेट कितनी होती है? ए ऑप्शन 100 से 125 ग्राम, 150 से 200 ग्राम, 250 से 300 ग्राम और 300 से 400 ग्राम। तो जो ऑप्शन के हिसाब से हमारा 100 से 125 ग्राम करेक्ट आंसर है। Lycopene develop in tomato is adversely affected when temperature goes above. जो लाइकोपीन कितने डिग्री सेल्सियस के ऊपर तापमान चला जाए कि वो बनना बंद हो जाए, तो ए ऑप्शन है 15 डिग्री सेल्सियस, बी है 20 डिग्री सेल्सियस, सी पच्चीस डिग्री सेल्सियस और जो डी ऑप्शन है 30 डिग्री सेल्सियस। तो जो ऑप्शन के हिसाब से हमारा 30 डिग्री बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि 27 डिग्री के बाद जो लाइकोपिन है वो बनना लगभग बंद हो जाता है और उसमें डिक्रीज होना चालू हो जाता है। Fruit cracking in tomato can be reduce by soil application of. तो जो फ्रूट क्रैकिंग है वो हमारा बोरान डिफिशियंसी के कारण होता है। तो किसका उसमें सॉइल एप्लीकेशन किया जाए कि उसमें फ्रूट क्रैकिंग को रिड्यूस किया जा सके। ऑप्शन है सल्फर 30 से 40 के जी, बी सोडियम मोलिब्डेट 10 से 15 किलो, बोरेक्स 15 से 20 के जी, जिंक सल्फेट 20 के जी। तो जो फ्रूट क्रैकिंग है बोरान डिफिशियंसी के कारण होता है, इसलिए उसमें एप्लीकेशन करेंगे बोरेक्स का 15 से 20 के जी प्रति हेक्टेयर का बोरेक्स का एप्लीकेशन किया जाता है। Tomato variety Roma is developed through which method. जो Tomato वेराइटी है रोमा वो किस मेथड से डेवलप की गई? A introduce introduction method, B hybridization method, C mutation method या डी पेडिग्री मेथड। तो जो Tomato वेराइटी रोमा है वो इंट्रोड्यूस इंट्रोडक्शन के द्वारा डेवलप की गई थी की गई है। और जो रोमा है ये यूएसए से इंट्रोडक्शन की गई है। और जो इसके जो फ्रूट शेप हैं ये वेराइटी जो है पियर शेप इसके फ्रूट होते हैं और ये लॉन्ग डिस्टेंस मार्केट के लिए सूटेबल होती है। और इसके जो फ्रूट होते हैं वो पियर शेप के होते हैं। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है कि पियर शेप फ्रूट किस वेराइटी के होते हैं, तो पियर शेप फ्रूट होते हैं रोमा वेराइटी के और पंजाब छुआरा वेराइटी के। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है the formation of black colour compound in tomato ketchup is due to reaction between. किस कारण से जो Tomato की केचप की बोतल है उसमें जो ऊपरी हिस्सा है वो ब्लैक कलर का हो जाता है, जिसको ब्लैक नेक कहा जाता है। ए ऑप्शन है tannin and iron, B option है lycopene and acid, C option है एसिटिक एसिड एंड शुगर और डी ऑप्शन है साल्ट एंड शुगर। तो जो ब्लैक नेक या ब्लैक कलर हो जाता है कंपाउंड Tomato केचप में वो होता है टेनिन और आयरन के कारण। टेनिन और आयरन के कारण उसमें जो ब्लैक नेक हो जाता है, मतलब जो ऊपर का हिस्सा है वो ब्लैक कलर हो जाता है, ब्लैक रिंग बन जाती है जिसको ब्लैक नेक कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ideal trap crop for tomato fruit borer is. Ideal trap crop कौन सी है Tomato को Tomato फ्रूट बोरर के अटैक को कम करने के लिए? A marigold, B mustard, C tobacco या डी पोटैटो। तो जो आइडियल क्रॉप है टेप ट्रैप क्रॉप Tomato के लिए वो है मैरीगोल्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what is optimum temperature for colour development in tomato fruit. Tomato fruit में कलर डेवलपमेंट के लिए सबसे अच्छा तापमान कितना होना चाहिए? ए पंद्रह से अठारह डिग्री सेल्सियस, बी इक्कीस से चौबीस डिग्री सेल्सियस, सी अट्ठाईस से तीस डिग्री सेल्सियस और जो डी है बत्तीस से पैंतीस डिग्री सेल्सियस। तो जो सबसे अच्छा तापमान होता है वो होता है चौबीस, इक्कीस से चौबीस डिग्री सेल्सियस। जो इक्कीस से चौबीस डिग्री सेल्सियस तापमान है वो Tomato में कलर डेवलप होने के लिए सबसे अच्छा तापमान माना जाता है। अगला प्रश्न आता है flower cluster of tomato is known as. तो जो फ्लावर का क्लस्टर होता है, जो गुच्छा होता है, इसको किस नाम से जाना जाता है? A umbel, B heap, C spadix या डी ट्रस। तो जो Tomato का जो फ्लावर क्लस्टर होता है उसको ट्रस के नाम से जाना जाता है। अम्बल की बात करें तो जो धनिया है वो उसका, उसके फ्लावर को अम्बल कहते हैं, गुलाब के फ्लावर को हीप कहते हैं, केले को, केले के फ्लावर को स्पेडिक्स कहा जाता है और जो Tomato का जो फ्लावर क्लस्टर है उसको ट्रस कहा जाता है। What is the seed rate of tomato during transplanting. इसमें Tomato की जनरल सीड रेट पूछी गई है। तो ए ऑप्शन है 600 से 1000 ग्राम पर हेक्टेयर, बी ऑप्शन है 100 से 200 ग्राम पर हेक्टेयर, सी ऑप्शन है 200 से 300 ग्राम पर हेक्टेयर और जो डी ऑप्शन है वो है 400 से 500 ग्राम पर हेक्टेयर। तो जो Tomato की जनरल सीड रेट होती है वो होती है 400 से 500 ग्राम पर हेक्टेयर। अगला प्रश्न आता है which country was first to begin commercial use of transgenic tomato and potato. किस कंट्री में टोबैको और Tomato का सबसे पहले ट्रांसजेनिक वेराइटी डेवलप की गई थी या खास फर्स्ट उसको कमर्शियली यूज किया गया था? A India, B America, C China या डी कनाडा। तो जो चाइना है उसके द्वारा सबसे पहले Tomato और जो टोबैको है उसकी ट्रांसजेनिक वेराइटी को फर्स्ट कमर्शियली यूज किया गया था। अगला क्वेश्चन आता है for canning tomato fruit are picked at. जो कैनिंग पर्पस के लिए Tomato की हार्वेस्टिंग कब की जाती है? A mature green stage, B half ripe और pink stage, B red ripe, ये पाइप की जगह राइप स्टेज है, राइप स्टेज, और जो डी है इमेच्योर ग्रीन स्टेज। तो जो Tomato की कैनिंग के लिए जो हार्वेस्टिंग की जाती है वो की जाती है रेड राइप स्टेज पर।
Yellow colour of tomato is due to, tomato में येलो कलर किस कारण से होता है? तो लाल कलर तो हमें पता है कि लाइकोपिन के कारण होता है, तो जो येलो किसके कारण होता है? A chlorophyll, B carotenoid, C lycopene या डी कुकुरबिटेसिन। तो जो येलो कलर होता है वो होता है कैरोटीन के कारण, येलो कलर कैरोटीन के कारण होता है। अगला प्रश्न आता है tomato fruits crack due to, tomato में फ्रूट क्रैकिंग किसके कारण होती है? A restricted watering, B a period of drought followed by heavy watering, C over watering या डी इनसफिशिएंट वाटरिंग। तो जो ऑप्शन के अनुसार जो हमारा आंसर है वो है B, a period of drought followed by heavy watering. लंबे समय तक उसमें सूखा पड़ने के बाद अगर एकदम से ज़्यादा सिंचाई कर दिया है तो जो Tomato के फ्रूट है वो क्रैक हो जाते हैं। और न्यूट्रिएंट डिफिशियंसी में बोरॉन डिफिशियंसी के कारण इसमें फ्रूट क्रैकिंग हो जाती है। अगला प्रश्न है puffiness is physiological disorder of which vegetable. Puffiness किस वेजिटेबल का डिसऑर्डर है? A carrot, B brinjal, C okra या डी Tomato. तो जो पफीनेस है वो किसका डिसऑर्डर है? तो वो Tomato का डिसऑर्डर है। किसी प्रश्न में अगर आपको कोई त्रुटि लगे या कुछ गलती लगे तो कमेंट करके जरूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।